सल्मान अनिल और फर्दीन की नो एंट्री टू अब वरुल्धवन अर्जुन कपूर और दिलजी दोसांच के साथ बनने जा रही है फिल्म के डिरेक्टर अनीज बस्मी है वहीं जिन्होंने सल्मान खान, परदीन खान और अनिल कपूर के साथ फिल्म का पहला पार्ट बनाया था नो एंट्री टू की प्रड्यूजर बोनी कपूर है हाला कि फिल्म की में कास्ट को रिप्लेस करने की खबर से फेंस काफी खपा है मगर अब खबर आ रही है कि नो एंट्री टू की कास्टिंग से सिर्फ जनता ही नहीं बलकि खुद अनिल कपूर भी खुश नहीं है इसी वचह से अनिल और बोनी कपूर के रिष्टों में खटास आ गई है कहा तो ये भी जा रहा है कि जब से कास्टिंग की न्यूज लीक हुई है तब से अनिल बोनी कपूर से ठीक से बात नहीं कर रहे है इस बारे में बात करते हुए बोनी कपूर ने जूम टीवी से कहा कि जब तक मैं अपने भाई अनिल कपूर को नो एंट्री के सीक्वल और उसकी कास्टिंग के बारे में बताता उससे पहले ही वो नराज हो गया क्योंकि न्यूज लीक होने से उसे पता लग गया कि नो एंट्री टू में किसे कास्ट किया जा रहा है ये बेहत बुरा है कि कास्टिंग को लेकर न्यूज लीक हो गई मुझे पता है कि वो भी नो एंट्री के सीक्वल का हिस्सा बनना चाहता था लेकिन फिल्म में अब कोई जगा नहीं है मैं उसे ये समझाना चाहता था लेकिन मैं जो कर सकता था मैंने किया बोनी कपूर सिर्फ अनिल कपूर के गुस्से पर ही नहीं बोले बलकि No Entry 2 की कास्टिंग को लेकर भी उन्होंने बात की और इस दोरान उन्होंने कहा की वरुन धवन और अरजुन कपूर पुराने दोस्त है दोनों की जुगलबदी फिल्म में खिलकर दिखेगी और आज की वक्त में दिल जी दोसांच बड़ा नाम है उनकी तगडी फैन फॉलोइंग है मैं फिल्म को आज की हिसाब से वनाना चाहता हूँ इसलिए मैंने ये कास्टिंग की वहीं पिंक विल्ला के एक रिपोर्ट के मताबिक नो एंट्री का सीक्वल दिसंबर 2024 में फ्लोर पर जाएगा और 2025 में ये फिल्म सिनिमा घरों में दस्तक देगी फिल्हाल फैल्स को नो एंट्री के सीक्वल को लेकर काफी एकसाइटमेंट भी हो रही है दूसरी तरह फिल्म नो एंट्री के सीक्वल को नो एंट्री में एंट्री कहा जो रहा है बॉक्स ओफिस वर्ल्ड वाइट के एक रिपोर्ट के मताबिक फिल्म नो एंट्री में एंट्री में वरुन धवन, दिलजीव, दोसांज और अर्जुन कपूर का डबल रोल होगा अब देखना होगा कि जनता इस नो एंट्री में एंट्री को पसंद करती है या फिर ठुकरा देती है